तो दोस्तों देखो, पहली बात मैं आपको बता दूं कि इस एप्लीकेशन के अंदर मैंने अपना आधार कार्ड और अपना पैन कार्ड और अपनी पर्सनल इन्फॉर्मेशन पहले से ही ऐड कर दी है ताकि वीडियो लंबा ना हो। यहाँ पर मैंने सिर्फ लास्ट स्टेप छोड़ा है जिसमें मुझे बैंक अकाउंट नंबर डाल के लोन प्रोसेस करना है, ठीक है। तो मैंने सोचा कि मैं आपके सामने वीडियो बनाऊं और इस ऐप की रियलिटी आपके सामने रख दूं। देखो, मेरा काम है वीडियो बना करके आपको बताना कि कौन सा एप्लीकेशन कितना लोन देता है, कितने टाइम के लिए देता है। हालांकि हम आपको कभी भी सजेस्ट नहीं करते कि आप लोन लो, ठीक है फ्रेंड। यहाँ पर सबसे पहले तो जैसे हमने एप्लीकेशन को ओपन किया, इसका जो टर्म्स एंड कंडीशन है उसको एक्सेप्ट करना होगा, ठीक है। तो जब भी आप टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करें, उस टर्म्स एंड कंडीशन को आपको रीड कर लेना। जैसा कि मैं आपको बता दूं कि ये जो है हमारे फ़ोन का सबसे पहले कॉन्टैक्ट लिस्ट हायर करते हैं। कॉन्टैक्ट लिस्ट को जो है ये ले लेंगे और उसके बाद में हमने जो भी एप्लीकेशन इंस्टॉल किया है उसका भी परमिशन को चाहिए और एसएमएस का परमिशन चाहिए, लोकेशन का परमिशन चाहिए, स्टोरेज का परमिशन चाहिए, कैमरा का भी परमिशन चाहिए और कैलेंडर का भी परमिशन चाहिए और डिवाइस इंफॉर्मेशन का भी परमिशन चाहिए। यहाँ पर ये एप्लीकेशन सभी कुछ परमिशन ले रही है। अगर आप सर्टिफाइड हैं तो सिर्फ एग्री पे क्लिक कर देना और अपने फ़ोन का सारा परमिशन दे देना है, ठीक है। परमिशन देते ही यहाँ पर ये एप्लीकेशन इस प्रकार डैशबोर्ड में ओपन होती है। यहाँ पर बताया गया कि आप इंस्टेंटली दस हज़ार रुपये तक का लोन ले सकते हैं। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि मैंने इस एप्लीकेशन में सारे डॉक्यूमेंट सबमिट कर दिए हैं। अप्लाई now पे हम जैसे क्लिक करेंगे तो सिर्फ यहाँ पर मोबाइल नंबर और ओटीपी डालना है। चलिए मैं डाल देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर हमने अपना मोबाइल नंबर डाल दिया है और लॉगिन हो चुके हैं। लॉगिन होने के बाद यहाँ पर बताया जा रहा है कि आप पचास हज़ार रुपये तक के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है फ्रेंड। तो यहाँ पर हम अप्लाई now पे क्लिक कर देंगे। क्लिक करते ही जैसा कि मैंने आपको बताया था कि मैंने यहाँ पर सारे स्टेप कंप्लीट कर दिए, आप यहाँ पर देख लो। सिर्फ लास्ट स्टेप कंप्लीट करना बाकी है जो कि बैंक अकाउंट का है। तो चलिए हम ये भी कंप्लीटेड कर देते हैं, ठीक है। यहाँ पर हमने अपना बैंक अकाउंट भी ऐड कर दिया। आप सिंपल सा प्रोसेस करना है, अप्लाई कर देना। तो अप्लाई जैसे हम करेंगे मेरे भाई, यहाँ पर थोड़ा सा लोडिंग लेगी एप्लीकेशन और बताएगी कि आप कितने लोन के लिए एलिजिबल हो, ठीक है। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हो, इस कंपनी ने मुझे दो हज़ार रुपये का लोन जो है वो पास कर दिया है। इनका कहना है कि आप दो हज़ार रुपये का लोन ले सकते हो और दो हज़ार का लोन लेने पे आपके बैंक में डिस्बर्स होगा बारह सौ चालीस रुपया एंड रीपेमेंट करना होगा दो हज़ार रुपया, प्रोसेसिंग फीस लग जाएगी छः सौ तैंतीस रुपया, टोटल इंटरेस्ट होगा तेरह रुपया एंड यहाँ पर जीएसटी प्रोसेसिंग फीस होगा एक सौ चौदह रुपया और नीचे हमारा बैंक अकाउंट है। जैसे मैं यहाँ पर क्या करूँगा, अप्रूवल लोन पर क्लिक कर दूंगा तो भैया यहाँ पर जो लोन है हमारे बैंक में डिस्बर्स करवा दिया जाएगा। एक बात मैं आपको बता दूं कि 27 तारीख महीना छः 2023 को हमको ये दो हज़ार रुपये रीपेमेंट करने हैं। अगर हम नहीं करते हैं तो बहुत ज़्यादा हरेसमेंट किया जाएगा हमको, ठीक है। देखो फ्रेंड, ये वीडियो मैंने आपको लोन लेने के लिए नहीं बनाया है, ये वीडियो सिर्फ मैंने आपको जानकारी के लिए बनाया है कि भाई ये एप्लीकेशन इतने दिन का लोन देती है। सो मेरे भाई यहाँ पर जो है मैं आपको बता दूं कि ये एप्लीकेशन किसी भी RBI से रजिस्टर्ड नहीं है और ना ही ये NBFC फॉर्म है। ये एक प्राइवेट तौर से पैसे प्रोवाइड करवाते हैं और उसके बाद में आपको जो है बहुत ज़्यादा परेशानी का सामना करना पड़ जाएगा अगर आप पैसा वापस नहीं करते। इनकेस कभी-कभी ऐसा भी मैंने देखा है कि पैसा वापस करने के बावजूद भी ये आपको परेशान करते रहते हैं। सो गाइज, मैं आपको बिल्कुल भी सलाह नहीं देता हूँ कि आप लोन के लिए अप्लाई करो, क्योंकि सेवन डे का एप्लीकेशन है, बहुत ही रिक्सी एप्लीकेशन है। अगर आपको RBI से लोन लेना है, जो कि RBI से अप्रूव एप्लीकेशन है, तो उसके मैंने बहुत सारे वीडियो बनाए हैं, आप उनको चेकआउट करके लोन ले सकते हो। अदरवाइज हम इस ऐप को आपको रिकमेंडेड नहीं करते हैं। आज का जो एप्लीकेशन है दोस्तों वो आपको गूगल प्ले स्टोर पर बड़ी आसानी से मिल जाएगा। इसका नाम है Easy Rupee. आप जैसे सर्च करोगे आपको मिल जाएगा। 4.6 की रेटिंग के साथ ये प्ले स्टोर पर अवेलेबल है। सो गाइस, वीडियो बस इतना ही। चलिए हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।